राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हम आपको कुछ ऐसी आठ बातों के बारे में बताने जा रहे हैं जिस बातों को जो है दोस्तों आपको अपने घर की औलाद को भी, अपने घर के बच्चों को भी जो है दोस्तों ज़रूर बतानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये बातें जो है हम आपको एक कहानी के माध्यम से बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, कहानी है, एक समय की बात थी कि एक जंगल में तीतर और उसकी पत्नी जंगल में रहा करते थे। दोस्तों वहाँ पर आसपास सभी और भी पक्षी रहा करते थे। जी हाँ, उनके पास में पड़ोस में जो है दोस्तों एक कौवा रहता था और तीतर जो है वो बड़ा ही ईमानदार था। और दोस्तों तीतर जो है अपने बच्चों और अपने पति की भरण, अपनी पत्नी की भरण पोषण के लिए वह जंगलों में जाता था और अपने नई नई जगह पर जो है दोस्तों अपने परिवार वालों के लिए जो है भोजन की व्यवस्था करता था। दोस्तों वह हर रोज़ नई जगह पर जाता और अपने परिवार के लिए अच्छे भोजन की व्यवस्था करके लाता था। और पास पड़ोस में उनका एक कौवा रहता था जो कि बहुत ही जो है दोस्तों नालायक कौवा था। वो कहीं पर भी नहीं जाता था और जो है जहाँ पर तीतर जाता था उसके पीछे पीछे वो चला जाता था। लेकिन जो तीतर की पत्नी थी वो बहुत ही भोली थी। जी हाँ, वो इतनी भोली थी कि उनके तीतर की पत्नी के पेट में जो है एक भी बात नहीं बचती थी। वो भोली थी, भोले स्वभाव की थी और वो अपने घर की सारी बातें जो अपने पड़ोस में बता दिया करती थी। क्योंकि वो भोले और अच्छे स्वभाव की थी, उससे जो है कौवे वगैरह जो भी बातें थी वो अपने उनके घर की बातें बता देती थी। लेकिन क्या हुआ एक बार कि तीतर नई नई जगह पर जाकर भोजन लाता था और अपने परिवार का भरण पोषण करता था, जिसकी वजह से कौवे वगैरह सभी दुखी हो गए थे। तो यही बात जो है तीतर अपने पत्नी को रोज़ कहा करता था कि तुम किसी को अपने घर की बात नहीं बताना चाहिए। लेकिन वो बड़े ही भोले स्वभाव की थी, वो इतने भोले स्वभाव की थी, वह भुलक्कड़ थी, वो सभी बातें जो है अपनी अपने घर की बातें जो है सभी को बता देती थी। तो ऐसे में इस बात से जो है तीतर भी बड़ा ही परेशान था। लेकिन एक बार कौवे ने क्या किया कि वो तीतर था जो अपने घर पर भोजन लेकर आया और वहाँ से फिर से चला गया। फिर कौवे ने तीतर की पत्नी को जाकर पूछा कि ये जो तीतर है आप नए नए जगह पर कहाँ से खाना लेकर आता है? तो वो तीतर की जो पत्नी थी वह सारी बातें जहाँ पर तीतर जाया करता था, भोजन की व्यवस्था करता था, जहाँ से अपने शिकार ढूंढता था, वह सारी बातें जो है दोस्तों तीतर की पत्नी ने कौवे को बता दिया करता था। और वह जाने से पहले अपने पति को बता के जाता था। तीतर अच्छे स्वभाव का था तो अपने सारी बातें अपने पति को, पत्नी को बता दिया करता था। तो ऐसे में वो सारे राज जो है तीतर की पत्नी ने पत्नी ने जो है सारी राज कौवे को बता दी। और ऐसे में वो तीतर जहाँ कहीं पर भी जाता वहाँ पर कौवा आगे बैठ जाता था और वहाँ से उसको भगा देता था। तो ऐसे में तीतर बड़ा ही परेशान हो गया। फिर कुछ दिनों के बाद क्या हुआ कि इतना परेशान हो गया, इतना दुखी हो गया कि उसको कहीं भी भोजन वगैरह नहीं मिलता था। तो ऐसे में जो है कई दिन बीत गए, तीतर कई दिन तो ऐसे हो गए कि तीतर और उनके परिवार ने दो दिनों तक खाना नहीं खाता था और फिर दोनों में लड़ाई झगड़े होने लग गए थे। तीतर ने अपनी पत्नी को बोला कि सब तेरी वजह से हुआ था कि तूने जो सारी बातें थी वो हमारे घर की, जो मैं जहाँ जाता था वह तूने सारी बातें वहाँ उसको बता दी और जिसके वजह से जो है हमें ये दिन देखने पड़ते पड़ रहे हैं। तो ऐसे में फिर तीतर की पत्नी ने क्या कहा कि आप ये सब छोड़ो, आप बता दो कि आप हमारे लिए अब खाने आदि की व्यवस्था नहीं कर पा रहे हो। तो इससे तीतर बड़ा ही परेशान हो गया और फिर वह वहाँ से जाकर कहीं जंगल में चला गया और जंगल में गया तो वहाँ उसको एक साधु बैठा दिखा। तो वहाँ गया और साधु के पास जाकर साधु को प्रणाम करके अपनी जगह पर बैठ गया, साइड में कहीं बैठ गया। फिर दोस्तों साधु ने देखा कि तीतर बड़ा ही परेशान हो रखा था। जी हाँ, तीतर जो है बड़ा परेशानी में था। तो ये देखकर साधु जो है तीतर के पास जाकर बोले कि तुझे क्या हुआ है, क्या हुआ है आपको, ये इस परेशानी में क्यों बैठे हो? तो फिर तीतर ने जो अपने साथ जो भी बातें हुई थी वो बातें जो है साधु महात्मा को बता दी। फिर दोस्तों साधु महात्मा ने जो है तीतर को कुछ ऐसी आठ ज्ञान की बातें बताई जो दोस्तों हमें भी हमारे जीवन में जरूर अपनानी चाहिए। जी हाँ, इतने ये बातें इतनी प्रभावशाली होती है कि इन बातों को जो है अगर हम जीवन में अपना लेते हैं तो दोस्तों हमें कभी किसी की कष्टों का सामना नहीं करना पड़ता है। फिर जो है दोस्तों साधु महात्मा ने तीतर को कुछ आठ उपदेश दिए जो कि हमारे जीवन में हमें जरूर अपनाने चाहिए। तो दोस्तों आइए वे कौन से हैं जो खास बातें जो हमें इस बात आठ उपदेश जो हम सभी को जानकारी में होने चाहिए। तो दोस्तों साधु महाराज तीतर को बताते हैं कि ये बातें आपको कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए, जिससे आपको जीवन में आपकी कभी परेशानियों का सामना जो आपको नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहली जो बात है वह है दोस्तों अपनी मजबूरी। जी हाँ दोस्तों, साधु महाराज तीतर को बताते हैं कि अपनी मजबूरी जो है कभी किसी को नहीं बतानी चाहिए। ये मजबूरी चाहे उसमें पति पति पत्नी, माँ बाप या फिर अपनी औलाद ही क्यों ना हो, कभी अपनी किसी दोस्त को भी जो है दोस्तों अपनी मजबूरी नहीं बतानी चाहिए। क्योंकि आगे क्या होता है कि हम हमारी जो मजबूरी बताते हैं इससे व्यक्ति जो है कभी भी हमारी मजबूरी का फ़ायदा जो है दोस्तों हम जो है उठा लेता है। तो भूल से भी कभी किसी को जो है अपनी मजबूरी न बताएं। फिर मजबूरी क्या होता है कि दोस्तों हमें वो कभी भी अपने बातों में फंसा सकता है। तो अपने भूल से भी अपनी कोई भी मजबूरी है तो मजबूरी आपको नहीं बतानी चाहिए। अब अगली बात साधु महाराज तीतर को बताते हैं कि आप चाहे कैसे भी परिस्थिति भी हो, परिवार में झगड़ा हो या किसी सदस्य के भीतर कोई कमी हो, तो उसे किसी के सामने न कहें। जी हाँ दोस्तों, घर का भेद, घर की कई बातें कभी किसी के सामने आप जाहिर नहीं करें। लोग आपके सामने सहानुभूति दिखाते हैं परंतु ये आपके परिवार के उपहास का कारण बन सकता है। साथ ही आपका शत्रु भी आपका फ़ायदा उठा सकता है। तो भूल से भी अपने घर की बात या फिर जो है दोस्तों घर का भेद कभी को कभी किसी को न बताएं, क्योंकि घर की बातें जो है दोस्तों समाज में आपको कभी भी अपना मुंह उठा उठा उठाकर नहीं देख सकते हैं, क्योंकि घर परिवार की बातें बता देने से व्यक्ति जो है दोस्तों वो हमारी कमजोरी पकड़ लेता है, जिससे व्यक्ति के सामने हम सर उठाकर बात भी नहीं कर सकते हैं। अब अगला जो है दोस्तों, पति पत्नी का संबंध ऐसा होता है जिसमें प्यार के साथ लड़ाई झगड़ा भी होता है। साथ ही यह संबंध बहुत ही निजी होता है। वैवाहिक जीवन या संबंधों से जुड़ी बातें कभी तीसरे व्यक्ति के सामने नहीं करनी चाहिए। इससे आपको और आपकी पत्नी का अपमान का सामना आपको करना पड़ सकता है। अब अगली जो है दोस्तों धन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए कि साधु महाराज बताते हैं कि आपके धन से जुड़ी बातें, आप कहाँ से भोजन की व्यवस्था कर रहे हो, कहाँ से रुपए पैसों की व्यवस्था कर रहे हो, ये आपको कभी भी नहीं बतानी चाहिए। गुप्त बातें कभी किसी के सामने नहीं करनी चाहिए, इससे आपको धन हानि उठानी पड़ सकती है। जी हाँ दोस्तों, निंदा की बातें अपने तक ही रखनी चाहिए। जो लोग दूसरों की निंदा करते हैं उन्हें अपमान का भी सामना करना पड़ सकता है। तो भूल कर भी कभी किसी व्यक्ति की जो है अपमान भी जो है नहीं करना चाहिए। अगला जो है दोस्तों आर्थिक हालात। आप अपने घर के आर्थिक हालात पर कभी किसी से चर्चा न करें। धन को गुप्त रखें। लोग जानना चाहते हैं कि आप कितना कमाते हैं। यदि आप सीधे सीधे नहीं बताएंगे तो ये दूसरों से तरीके से पूछताछ करेंगे, अनुमान लगा लेंगे। आप अपने धन को जितना हो सके गोपनीय रखेंगे तो ही आपके लिए अच्छा होगा। इसलिए नहीं तो लोग कर्ज मांग लेंगे फिर लौटाएंगे नहीं, इससे कई कारण हो सकते हैं। धन को अपने मित्र, परिचित या रिश्तेदारों से गोपनीय ही रखने की सलाह दी जाती है। अगली चीज़ है कि यदि गुरु मंत्र साधना और तप, यदि आपने किसी योग्य गुरु से दीक्षा ली है तो उसके द्वारा दिया गया गुरु मंत्र गोपनीय रखें। गुरु मंत्र कई प्रकार के होते हैं, जैसे किसी ने आपको कुछ ज्ञान दिया है, हुनर सिखाया है तो वो भी गुरु मंत्र है। इसके अलावा यदि आप किसी भी प्रकार की साधना तप ध्यान कर रहे हैं तो उसे भी गोपनीय रखें, अन्यथा वह निष्फल हो जाएगी। इस संबंध में गोपनीयता से ही आपको लाभ मिलता है। अगला है दान पुण्य। आपने जो भी दान दिया है उसे गुप्त रखेंगे तो ही उसका आपको लाभ मिल सकता है। गोपनीय दान देवताओं की नज़र में रहता है और जिस दान का बखान किया जाता है उसका फल निसफल हो जाता है। मंदिर में दान दे, किसी गरीब को भोजन कराएं या किसी भी प्रकार का पुण्य कार्य करें, उसका अपने मुंह से बखान न करें। यदि आपने इससे किसी भी समक्ष जाहिर कर दिया तो वह खारिज हो जाएगा। अब अगली चीज़ है मन की बात। मन में बहुत सी बातें होती हैं जिनका जग जाहिर करने से आप अपने आसपास संकट खड़े कर सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने मन को किसी बात को लेकर अवसाद, क्रोध या घृणा है तो मन में हजार तरह के विचार उत्पन्न होते हैं, लेकिन बुद्धिमान मनुष्य उन विचारों को व्यक्त करता है जो उनके उसके हित में होते हैं। लेकिन इस तरह की बातों को जग जाहिर करने से आपके संबंध में लोग एक तरह की राय बनाना शुरू कर देंगे और फिर लोग आपकी अच्छी बातों को नहीं सुनेंगे, आपके उस गुस्से फ्रस्ट्रेशन की चर्चा ही करेंगे। आपके दस अच्छे कार्य भी उस एक मन के विकार के सामने कमज़ोर पड़ जाएंगे। तो दोस्तों साधु महाराज जो ये सभी बातें तीतर को बताई थी, तो इन बातों को जो है हमें भी हमारे जीवन में अपनाना चाहिए ताकि जो है दोस्तों हम जीवन में कभी किसी प्रकार की परेशानियों में न पड़े। ये बातें जो है दोस्तों गोपनीय रखने योग्य है। इन बातों को गोपनीय रखने से घर में तरक्की के रास्ते खुलते हैं और घर में तरक्की होने लगती है। और इन बातों से क्या होता है कि दोस्तों व्यक्ति अगर दूसरे को बता देता है जिससे वह जो है परेशानियों में घिर जाता है, तो भूल से भी ये बातें कभी भी किसी को भी नहीं बतानी चाहिए।